Hello student, welcome to Navankur Digi lessons class. मैं सीमा साद आज आपको अध्याय दस के क्वेश्चन आंसर हल करवाऊंगी, जिसका नाम है हमारा समाज। तो आइए हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं सही विकल्प से। सही विकल्प का हमारा पहला क्वेश्चन इस प्रकार है, समाज को उन्नत कैसे बनाया जा सकता है? इसके ऑप्शंस हैं का व्यक्तियों में जागृति लाकर, खा व्यक्तियों को आर्थिक सहायता देकर, गा उद्योग लगाकर, घा उपयुक्त सभी। इसका सही आंसर घा है, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों में शामिल किया गया है। इसके ऑप्शंस हैं का विदेश में बसने का अधिकार, खा विदेश में घूमने का घूमने फिरने का अधिकार, गा छः से चौदह वर्ष आयु वर्ग के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार, और घा है संविधान का पालन करना। इसका जो सही आंसर है वह गा है, छः से लेकर चौदह वर्ष चौदह आयु वर्ग के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार, यानी छः वर्ष से लेकर चौदह साल तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार मौलिक अधिकारों में शामिल किया गया है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्यात्मक कार्यात्मक साक्षरता है। तो इसके ऑप्शंस हैं आत्मनिर्भरता, खा अपने अभावों के कारणों को जानना, गा है अभाव के कारणों को दूर करना, घा है उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर है घा उपयुक्त सभी। अब अगला क्वेश्चन जो है वह खालिस्तान का है। हमारे देश में स्वतंत्रता प्राप्ति के समय साक्षरता दर प्रतिशत थी। तो हमें यह बताना है कि हमारे देश में स्वतंत्रता प्राप्ति के समय साक्षरता की दर कितनी थी। इसका सही आंसर है, यानी खालिस्तान में जो शब्द आना है वह है अठारह प्रतिशत। इसके बाद अब हमारा सेकेंड खालिस्तान है, नशीले पदार्थों के सेवन से स्वास्थ्य पर खालिस्तान प्रभाव पड़ता है, यानी कैसा प्रभाव पड़ता है। इसमें शब्द आएगा बुरा। नशीले पदार्थों के सेवन से स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। तीसरा खालिस्तान है, अस्पृश्यता को खालिस्तान घोषित किया गया है। तो अस्पृश्यता को क्या घोषित किया गया है? इसमें शब्द आना है अपराध। अस्पृश्यता को कानून ने अपराध घोषित किया है। अगर अब हमारा चौथा खालिस्तान का जो क्वेश्चन है वो इस प्रकार है, अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों के विकास के लिए समाज की मनोवृत्ति इनके प्रति खालिस्तान की होनी चाहिए। इसमें शब्द आएगा सहयोग।
सहयोग की मनोवृत्ति होनी चाहिए। अब हमारा पांचवा खालिस्तान है, शिक्षा से व्यक्ति खालिस्तान व खालिस्तान नागरिक बनते हैं, यानी शिक्षा से किस प्रकार के व्यक्तियों का निर्माण होता है। तो इसमें जो शब्द आना है वह दो शब्द आना है। पहले खालिस्तान में आएगा जागरूक, शिक्षा से व्यक्ति जागरूक व उत्तम नागरिक बनते हैं। छठवां हमारा खालिस्तान इस प्रकार है, चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों से कारखाने व होटल आदि में काम कराना कानूनी खालिस्तान है। तो यानी क्या है यह बताना है, इसमें शब्द आना है अपराध। चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों से कारखाने व होटल आदि में काम कराना कानूनी अपराध है। अब अगला क्वेश्चन हमारा अति लघु उत्तरीय है। तो अति लघु का हमारा पहला क्वेश्चन है, मनुष्य में सामाजिकता का गुण किस कारण से है? यानी मनुष्य के अंदर सामाजिकता का गुण किस कारण से होता है? इसका आंसर है, मनुष्य में सामाजिकता का गुण पारस्परिक निर्भरता के कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे प्राचीन भारत का समाज कैसा था? यानी ये बताना है कि हमारे प्राचीन भारत का समाज किस प्रकार का। आंसर है, हमारे प्राचीन भारत का समाज उन्नत व समृद्धशाली था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तम नागरिक लोकतंत्रीय सरकार के संचालन में कैसे सहयोग करते हैं? आंसर है, उत्तम नागरिक लोकतंत्रीय सरकार के संचालन में सहज सहयोग देते हैं। अगला क्वेश्चन लघुत्तरीय है। तो लघुत्तरीय का हमारा पहला क्वेश्चन है, लोकतंत्रीय देश में सभी नागरिकों को समान अधिकार क्यों दिए जाते हैं? आंसर इस प्रकार है, लोकतंत्रीय देश में सभी नागरिकों को समान अधिकार इसलिए दिए जाते हैं जिससे सभी अपना, अपने धर्म व अपने समाज का समुचित विकास कर सकें और सभी अपने को समान मानते हुए परस्पर सहयोग द्वारा देश हित में कार्य कर सकें। नेक्स्ट है, किसी एक सामाजिक समस्या का कारण बताइए। आंसर है, अशिक्षा, गरीबी और बड़े परिवार के कारण प्रायः बच्चों को अपना पेट भरने एवं पारिवारिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कम उम्र में ही काम करने के लिए मजबूर होना पड़ता है, जबकि इस आयु में उन्हें स्कूल जाना चाहिए। तो गरीबी, अशिक्षा और बड़े परिवार के कारण बच्चों को छोटी उम्र में काम करना पड़ता है। तो ये जो बाल श्रम है, ये बाल श्रम सबसे बड़ी वर्तमान समस्या है। इसके कारण गरीब परिवारों के बच्चे पढ़ लिख नहीं पाते हैं। नेक्स्ट है, वर्तमान में समाज में क्या-क्या परिवर्तन हुए हैं, यानी कि वर्तमान समय में समाज में क्या-क्या बदलाव आए हैं। आंसर है, वर्तमान समाज में शिक्षा के प्रसार और जागरूकता से स्थिति में सुधार हो रहा है। अब सभी जातियों के लोग लोक सेवकों, वैज्ञानिकों, न्यायाधीशों जैसे पदों पर कार्य कर रहे हैं। शिक्षा का प्रतिशत बढ़ रहा है और आर्थिक सामाजिक दशा में सुधार हो रहा है। यानी वर्तमान समय में समाज में इस प्रकार के परिवर्तन देखने को मिल रहे हैं। अगला क्वेश्चन जो है वह दीर्घोत्तरीय है। दीर्घ का हमारा पहला क्वेश्चन है, मद्यपान व धूम्रपान से व्यक्ति व समाज को क्या क्या हानियाँ हैं? यानी इन मद्यपान व धूम्रपान से समाज को क्या क्या हानियाँ हैं? आंसर है, विभिन्न प्रकार के पान मसाले, गुटखा, पाउचों के रूप में ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में इनका सेवन बढ़ रहा है। ऐसे पदार्थ स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव डालते हैं। मद्यपान एवं धूम्रपान भी एक सामाजिक बुराई है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि मद्यपान और धूम्रपान एक सामाजिक बुराई है। भारत जैसे विकासशील देशों में ये आदतें परिवारों का विघटन कर रही हैं। नशे के आदी व्यक्ति घर पर बच्चों एवं महिलाओं पर अत्याचार करने लगते हैं। इससे घर एवं समाज की शांति भंग होती है, आर्थिक तंगी भी बढ़ती है। ऐसे परिवारों का सम्मान भी समाज में कम होता है। नशे की बुरी आदत के कारण अपराध बढ़ रहे हैं और चरित्र में गिरावट आ रही है, यानी कि लोगों का चरित्र गिर रहा है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के कल्याण के लिए राज्य द्वारा क्या-क्या व्यवस्थाएँ की गई हैं? आंसर है, भारतीय संविधान द्वारा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के कल्याण के लिए तथा शेष समाज को समान स्तर पर लाने के लिए निम्नलिखित व्यवस्थाएँ की गई हैं। तो पहला पॉइंट है, संविधान में इनके हितों व अधिकारों का उल्लेख किया गया है। अस्पृश्यता को अपराध घोषित किया गया है। संविधान द्वारा इन वर्गों को संरक्षण किया गया है, यानी संविधान के द्वारा इन्हें सुरक्षा प्रदान की गई है। इसके अलावा अन्याय तथा शोषण से मुक्ति के लिए कानून बनाए गए हैं। अगला पॉइंट है, लोकसभा विधानसभाओं में स्थानीय स्वशासन संस्थाओं में इनकी जनसंख्या के आधार पर स्थान आरक्षित किए गए हैं। इनके कल्याण के लिए अलग मंत्रालय, विभाग, पुलिस व न्यायालय में प्रकोष्ठ बनाए गए हैं। शिक्षा प्राप्त करने के लिए स्थान आरक्षित हैं तथा छात्रवृत्ति आदि की व्यवस्था की गई है। निर्धारित न्यूनतम योग्यता प्राप्त कर लेने पर शासकीय सेवाओं में स्थान आरक्षित किए गए हैं। लास्ट पॉइंट है, इन वर्गों को योग्यता संबंधी शर्तों में भी कुछ छूट दी गई है। तो इस तरह स्टूडेंट्स ये सभी क्वेश्चन आंसर आपको फेयर कॉपी में नोट करने हैं। आशा करती हूँ आपको समझ में आए होंगे। Thanks for watching.